अपर वो थे भी है अई अधियर है तो आस बीलबिकस्ट अधियर है मराथी वांग वानन सव जागा होग्य अधियर है अधियर अधियर है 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 लोग नियुक्ति पर ज्दो भूणा को दोझत ते हम आपकर स्वागत है आज की देकद नियूज शुरू करें एक्चुली में मुझे खून थोड़ा लग रहे जाद आ रहा है येस हो गया थोड़ा काम भारी आपको आगे दिखाता हूँ एनिवेस दोस्तों बात करते हैं कल के पोल की तो मैंने आप से पूछा था कि आप दिन में अपने फोन को कितने बार चार्च करते एक लाग पचीस हजार से दाता लोगों ने वोट दाल दिया उस WAY स दोस्तों ने ऐसा कहा कि हम सिर्फ एक पर कर ते 50 पर Jackson लोगों ने एका कि दिन में दो बार चार्ज करते हैं वो भी मेरी तरह है मैं भी ऐसी करता हूँ और डिपेंड करता है यूसेज के उपर और मुझे अफसोस उन लोगों पर हो रहा है जो 12 पसंद लोगे जिन्होंने 5 से ज्यादा बर का है अधरी जिन्देगी तो चार्च करने में निकल जाती होंगे पूरा दिर वैसे करमा करम डेक न्यूस दोस्तों आज लेकर आगया हूँ आयोस 14 पर हमने दोस्तों एक पूरा वीडियो बनाया है आप जरू से जागे देखना आइफोन पर भी हम दिरे-दिरे वीडियो बनाना अभी शुरू कर रहे है वीडियो बसना कि लाइक करना 30,000 तो हम क्रोस कर रहे है कल अन्बॉक्सिंग आने वाली लगातर मजा आने वाला है जाड़े विसी करते है फड़ा वट से आज करते है वाटसेप से वाटसेप दोस्तों आप यहाँ पर ऐसा बताया है जारे कि वह ए लाल के लिए Android और iOS दोनों में देखा गया है और आप दोस्तों बहुत जल्दी ऑफिशल भी हो जाएगा WA बीटा इंफो द्वारा हमें पता चल रहा है तो आप दोस्तों फ्यूचर में आप वाटसप पर एनिमेटेट स्टिकर्स भी यहाँ पर बेज सकते है नॉर्मली तो स्टिकर्स बेज़के हम दूसरों को जलाते हैं अगर कभी मौका आता है तो लेकिन अब हिल्टा ढूलता स्टिकर्स देखके तो और भी जलेगी आप समझ के मैं क्या बूल रहा है तो क्या हम दोस्तों सोनी की दरफ से खबर आ रही है सोनी ने भाई सबको सुला दिया सीरिय सेजार का वैसे काफी प्रीमियम कॉलिटी के एक्टिफ नॉइस कैंसलेशन नौ घंटे से लेके अठारा घंटे तक का आपको समें बैक अप मिलता है और प्रीमियम फीचर्स प्रीमियम बिट यह तो ऑविस्टी है लेकिन नौ हजार और उन्नीस सेजार क्या होगा मतलब यह मैं जागी होगया तो यहाँ हो दोस्तो OnePlus की तरफ से आज दो इंट्रेस्टिंग ख़बर आ रहे हैं आज OnePlus पूरे Fire Mode के अंदर है Yes दोस्तो OnePlus सबसे पहले तो जो TV है जो 2 जुलाई को इंडिया में li僕 कर सकेगा इक और आप में प्री staying अग अगर आकester इंट्रेस्ट है तो आप एमेजॉन पर जा सकते मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देता हूँ वहां से चेक आउट कर लिजी बात यह दोस्तों कि अब आप इसको एक हजार रुपय में प्रिवूख कर सकेंगे और अगर आपने इसको प्रिवूख किया तो जो 3,000 रुपय वाला जो इक्स्तेंड़ वॉरनंटी जो सर्विस आपको मिलीग इन टीवी पर दो साल की वो आपको फ्री में मिल जाएकी येस कियो कि जो एक हज़ार उपर देखे आप जो प्रीबुक करेंगे और जब टीवी आप और प्रचेस करेंगे जिहां ऐसा लिखा है कि आप इनको प्रचेस कर सकेंगे तो जो एक हज़ार उपर आप में दिया था वो भी आपको वापस मिल जाएगे तो फ्री में आपको दो साल की extended warranty ब पर मिल जाएगी प्रीबुक करने से सारी instructions दोस्तों मैं आपको description में लिंक दिया हूं वहाँ पर जाके आप चेकाउंट कर सकते हैं दूसरी तरफ दोस्तों वन प्लस ने officially एक इंस्टेग्राम पर पेज बना दिया है उसके अंदर हमें वन प्लस के यह जैड यह लाइट वाले affordable phones मिलेंगे इसके बार में अभी कोई confirmation ने लेकिन दोस्तों बहुत ही affordable range पर यह phones आने वाले है क्योंकि वन प्लस बहुत confident है और हमारी भी बहुत ज़्यादा आस है देखते दोस्तों क्या खास होता है और यह हमें July के first week में ही पता चलेगा मैं वैसे बहुत excited हूँ वैसे आप क्या expect करते हैं दोस्तों आप मुझे comment करके बता सकते हैं वैसे दोस्ते एक चीज आपको दिखा नहीं थी मजाग मजाग में सच में लग गया है हलाकि मैं कीक मार रहा था तो पीछे यह मुझे लग गया back side तो यह देखेंगे यहां से ब्लाड़ी भी आ रहा यह देखो पूरा यहां से लेके यहां तक देखेंगे बहुत बुरी त यहां पर वैसे दोस्तों इंडिया में हम बहुत बात करते हैं कि चाइनीज प्रेड़क्स को बॉयकॉट कर दो यह कर दो वो कर दो ठीक है अपनी जगा पर बात सही है लेकिन अब दोस्तों आपको पता है रेड्मी नोट 9 प्रो मैक्स जो सेल पर गया था आज वो कुछ ही स आउट ऑफ स्टॉक हो गया दूसरी तरफ मोटरला वन फ्यूजन प्लस भी चुटक्यू में आउट ऑफ स्टॉक हो गया उसके पहले वन प्लस एट सेरीज जो थी वो कुछ सेकंड्स के इंदर आउट ऑफ स्टॉक हो गी थी एक तरफ काफी सारे लोग बोलते है कि चाइन आपको boycott कर दो उनके products को boycott कर लो दूसरी तरफ लोगों को phone चाहिए क्योंके पास और कोई phone नजर में नहीं है value for money product उनको लेना है तो वो कहां जाहेंगे दोस्तों वो यही phones लेंगे और वो क्या करेंगे माइकल मेक्स तो नहीं दे सकता है नलावा दे सकता है आप मुझे कमेंट करेंगे बता है कि अगर आपको ऐसा को Chinese phone दिखता है जो affordable range में value for money product प्रोवाइड कर रहा है तो क्या आप उनको purchase करेंगे नहीं करेंगे वो आप मुझे comment करके बता सकते है तो यहां पर दोस्तों Xiaomi की तरफ से I mean Redmi की तरफ से एक बहुत इंट्रेस्टिंग खाबर आ रही है और इससे दोस्तों एक हिंट आ रहा है कि इंडिया के अंदर जो Redmi 9 आएगा वह आपको around 10,000 के असपास देखने को मिल सकता है Redmi 9 दोस्तों I think पिछले महीने Spain में लौंच हुआ था और उसकी जो प्राइ जो 11,000 का है और एक 6128 भी आपको इसमें मिलेगा जो कुछ 13,000 या 35,000 के असपास है तो बहुत ही अच्छी प्राइस पर वहाँ पर गया है इसमें Full HD Plus के आपको डिस्प्रेई, Helio, G80, Quote, Camera 5,000 भी से मिच की बैटरी है और 18W के Fast Charging का सपोर्ट आपको मिलता है तो ऐसी प्र बहुत टाइम से में सोच रहा था पोको कब बोलो और आज मौका मिल गया है दो दोस्तों अन्नोन फोन से यह मुकुर्ण शर्मा ने ट्वीट किया था मतलब बैक्टरी से फोन की BN58 और BM4W मुझे पहले रहा था BMW लेगे में BM4W वो लिस्ट हो गए दोस्तों ऑनलाइन जह होंगा मिलेंगा बहुत ही अच्छा होगा most probably दोस्तों पोको M2 Pro ही हो सकता है अभी ऐसे leaks और rumors निकल करा रहे हैं लेकिन वह इंटरस्टिंग होगा देखते हैं दोस्तों आप मुझे कमेंट करें बता सकते हैं वैसे दो लगया हाथ तो ऐसा बताया जाने कि Redmi K40 जो आएगा वो आपको Snapdragon 690 वाले processor के साथ में मिलेगा जो अभी हाली में Qualcomm ने अनौंस किया था Snapdragon 600 series में आपको 5G मिलेगा यह 675 का successor है बहुत ही powerful processor है यह processor के साथ में Redmi K40 आएगा और अभी थोड़े ही time में China में launch हो जाएगा ऐसी strong league से आप पर निकल करा रहे हैं लेकिन उससे पहले जुलाई में हमें इंडिया में Redmi K30 Pro मिलेगा और उसके बाद हमें Redmi K40 वगरा मिल सकता है देखते दोस्तों Redmi K40 क्या खास लेकर आता है तो हमें आगे चलके ही पता चलेगा तो यहां पर दोस्तों 2020 की top 50 most innovative companies की यहां पर लिस्ट आ चुकी है जी हां और इसमें दोस्तों obviously हमें कोई भी Indian company देखने को नहीं मिल रही है बहुत ही sad बात है दोस्तों कि हम Indian companies जो है वो innovation में ज्यादा कुछ है नहीं और इसमें top 10 अगर आप देखेंगे तो उसमें आपको Samsung दिख रहा है Apple दिख रहा है Alphabet जो Google की parent company है Huawei भी आ गया है Microsoft है Sony Facebook अगर है top 50 में तो बहुत सारी दूसरी भी company से लेंगिन Indian companies में नहीं है वैसे आप क्या expect करते दोस्तों कौन से Indian company इस list में होनी चाहिए वो आप मुझे comment करके बता सकते हैं क्या आपको बता है कि दोस्तों 2011 के अंदर एक 75 years old woman थी उन्होंने गलती से फाइबर केबल को नकट कर दिया था उसके वज़े से द always keep smiling